महाराष्ट्र सरकार के निर्देशों के अनुसार 18 से 44 वर्ष के आयु के नागरिकों का टीकाकरण रोक दिया है। वैक्सीन की उपलब्धता के बाद सरकार के दिशा निर्देशों के अनुसार इस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए टीकाकरण फिर से शुरू किया जाएगा। दयाशंकर तिवारी द्वारा प्रस्तुत।
मेयर से लगातार 18 से 44 वर्ष के बच्चों के टीकाकरण और 45 वर्ष के बच्चों की दूसरी खुराक के बारे में पूछा जा रहा है। महापौर ने कहा कि निगम द्वारा प्राप्त टीका का उपयोग 45 वर्ष से अधिक आयु के नागरिकों को दूसरी खुराक देने के लिए किया जाएगा। गुरुवार को सभी केंद्रों पर नागरिकों को दूसरी खुराक दी जाएगी। जिनकी दूसरी खुराक बाकी है, उन्हें नगर निगम केंद्र में जाना चाहिए और इस अवसर का लाभ उठाना चाहिए। उन्होंने आगे स्पष्ट किया कि अब सरकार के निर्देशानुसार केवल दूसरी खुराक दी जाएगी। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार से पर्याप्त टीके उपलब्ध नहीं होने के कारण नगर निगम को टीकाकरण अभियान रोकना पड़ेगा। पहले खुराक लेने वाले नागरिकों को दूसरी खुराक लेने में कठिनाई हुई। नागरिकों को अब राज्य सरकार से वैक्सीन की दूसरी खुराक मिली है। जिन लोगों ने एक निजी अस्पताल में पहली खुराक ली, वे अपनी दूसरी खुराक नगर निगम केंद्रों पर भी ले सकते हैं। सभी नागरिकों को अपने साथ अपना पहला खुराक प्रमाण पत्र लाना चाहिए। उन्होंने कहा कि टीकाकरण निगम द्वारा प्रदान किया जाता है, लेकिन राज्य सरकार द्वारा वैक्सीन की आपूर्ति की जाती है। उन्होंने राज्य सरकार से टीकों की पर्याप्त आपूर्ति करने की अपील की है। अगर सभी नागरिक टीकाकरण करना चाहते हैं तो टीकों की आपूर्ति को बरकरार रखा जाना चाहिए। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BC news nagpur.